64th bpsc में मेरा रिज़ल्ट 104 रैंक के साथ डीएसपी पद के लिए हुआ है।
तो कैसे हैं आप सब लोग? अभी आप लोगों ने सुना, इनका नाम विवेक दीप है और ये हमारे भैया है और ये दिल्ली में हम लोग साथ में रहा करते थे और इसका आज चयन जो है 64 bpsc में हुआ है dysp पद के रूप में। डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस होता है dysp का मतलब, इसमें आप उसका 104 रैंक है। तो आज हम आप लोगों को उनसे बात कराने वाले हैं।
हेलो दोस्तों, Nayan Ultimate यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं विवेक दीप वर्तमान में अंचल अधिकारी दनियावां के पद पर कार्यरत हूँ। 64th bpsc में मेरा रिज़ल्ट 104 रैंक के साथ डीएसपी पद के लिए हुआ है। मैं इस रिज़ल्ट के लिए अपने माता पिता, गुरुजन एवं सभी दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। आप सभी छात्रों के लिए मेरा एक यही संदेश है कि खूब मन लगा कर पढ़ें, देर सवेर सफलता ज़रूर मिलेगी। All the very best, thank you.
तो आज सबसे पहले उसका जर्नी आप लोगों को बताते हैं कि सबसे पहले देखिए 2015 में दिल्ली आते हैं, इसके बाद वो तैयारी शुरू करते हैं और इसका चयन आप लोगों को जान के हैरानी होगा कि यूपीएससी के इंटरव्यू में सिर्फ और सिर्फ पाँच नंबरों के कारण उसका इंटरव्यू में सिलेक्शन नहीं हो पाता है। तो आज मैं शुरू करने जा रहा हूं। देखो आप सबसे पहले name Vivek Deep, roll number आप लोग देख लें और रैंक आया है 104, रोल नंबर है बाईस सड़सठ उनतीस। देखो सबसे पहले दिल्ली 2015 में आते हैं और नेहरू विहार में रूम लेते हैं और हम लोग साथ ही रहा करते थे। मैं उनको बहुत ही करीब से जाना है, बहुत ही करीब से पहचाना कि कैसे वो पढ़ाई करते थे, सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूं। बस आप लोग अंत तक बने रहना ताकि आप भी तरीका सीख सके और कैसे सफलता पा सके। उसका एक ही चीज़ कहना था कि सफलता जरूर मिलती है चाहे कितना ही देर क्यों ना हो जाए, यानी कि सफलता में देर है लेकिन अंधेर नहीं। तो आप सब लोग अंत तक बने रहना, एक एक चीज़ बताने वाला हूँ। सबसे पहले बता रहा हूँ क्या क्या पढ़ा है, तो इस पर तो चर्चा करूंगा ही क्योंकि मैं साथ ही रहा करता था उनके। उन्होंने यूपीएससी का मेंस दिया है 2018 में भी, उन्होंने दो हज़ार, सॉरी, 2017 में भी उन्होंने मेंस देने का काम किया था। इसके बाद जो है 2019 का जब यूपीएससी आता है तो प्री क्वालिफाई करते हैं, मेंस होते हैं और इंटरव्यू में भी हम लोग साथ ही गए थे वहाँ पे धौलपुर हाउस, और केवल और केवल जब रिजल्ट आता था पाँच नंबरों से उसका रह जाता है, लेकिन फिर भी वो हताश नहीं हुए। आप लोग सोच सकते हैं कि यूपीएससी में प्री से लेके इंटरव्यू तक जाने का सफ़र कैसा होता है। इसके बाद शुरू से शुरू करने में फिर लोग कितना हताश हो जाते हैं, बहुत से लोग तो छोड़ देते हैं, लेकिन उन्होंने अपना प्रयास जारी रखा और इसके बाद साठ से बासठवीं में उसका चयन होता है। और आज 64 में जब साठ से बासठवीं में उनका चयन हुआ, को अभी तो उसका आप लोगों ने क्लिप देखा, अभी तो मैं दिल्ली में हूँ। जैसे ही मैं अभी वो पटना में अभी है, अंचल अधिकारी के रूप में कार्यरत है दनियामा में, तो जैसे ही मैं पटना जाऊंगा तो आप लोगों को इंटरव्यू उनका दिलाऊंगा। बाकी उन अब देखो क्या क्या पढ़ते थे, तो हमेशा एक ही चीज़ कहा करते थे कि एन जो होता है उसको अच्छी तरीके से, जो आधारभूत बुक हैं, किसी भी आलतू फालतू किताबों पर भरोसा नहीं करना, क्योंकि सबसे मेन होता है N C E R T. N C E R T पे आप लोग भरोसा करें, जो भी अच्छी बुक है उस पर उससे पढ़ना चाहिए, क्योंकि आलतू फालतू किताब पढ़ोगे, दस राइटर का अलग अलग हिसाब से सब लिखता है और उससे कुछ होना नहीं। उन्होंने, मैंने देखा था खुद से कि ऐसे रामचरण शर्मा वगैरह हो गया, बिपिन चंद्रा वगैरह, कम से कम दस से पंद्रह बार पढ़े थे वो। और उसका पढ़ने का तरीका मैं आप लोगों को बताता हूँ। वो कहा करते थे कि रात बना हुआ है सोने के लिए, जब दिल्ली में थे हमारे साथ, तो बहुत से लोगों को आपने देखा होगा कि रात भर पढ़ाई करता है, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। ठीक है जो पढ़ाई करते, लेकिन रात वो हमेशा कहते थे कि कम से कम चार बजे उठते थे, चार बजे सुबह में उसका उठने का समय था चार बजे, और चार बजे से छः बजे तक लगातार दो घंटा सबसे पहले वो पढ़ाई करते थे। इसके बाद छः बजे फिर हम लोग निकल जाते थे टहलने के लिए, हम लोग साथ में ही निकलते थे टहलने घूमने के लिए। आधा एक घंटा उसका कहना था घूमना भी ज़रूरी है। घूम के आने के बाद फिर नाश्ता वास्ता करके फिर वो आठ बजे बैठ जाते थे और लगातार बारह बजे तक बिना हिले फ़ोन को स्विच ऑफ करके बगल में रख दिया करते थे टेबल पे, और आठ से बारह तक लगातार पढ़ाई, फिर खाना के बाद फिर आराम, और फिर उसका पढ़ाई जारी होता था पूरे दिन का, और रात को दस बजे सो जाते थे, और दिन को भी एक एक आध घंटा शायद सोते थे। अब देखो आप लोगों ने तो ये तो जाना ही कि कैसे कैसे निकला, तो बाकी मैं उनसे आप लोगों को बात कराऊंगा जैसे मैं पटना जाऊंगा या वो कभी दिल्ली आते हैं तो इंटरव्यू लेके आप लोग मैं बताऊंगा। यदि अच्छा लगा हो तो चैनल का आप लोग सब्सक्राइब कर दें। एक और बात, साइंस की क्लास बेहद ही महत्वपूर्ण Nayan Ultimate पर चल रहा है, तो प्लेलिस्ट में जाके जो भी नए लोग हैं, जो भी नए लोग तैयारी करना चाहते हैं, और आप लोगों को बता दूं कि bpsc में जो है साइंस की अब अहम भूमिका होती है, तो साइंस के लिए आप लोग ज़रूर देखना, जो कि आपका साइंस का यदि आप लोग क्लास भी देख लोगे तो आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा। बाकी धन्यवाद।